है कि शिक्षा व्यक्ति के लिए कामधेनु की तरह है। कहने का तात्पर्य यह है कि शिक्षा के माध्यम से ही व्यक्ति संपूर्ण मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकता है। यदि व्यक्ति के पास शिक्षा नहीं है तो वो कुछ भी नहीं कर सकता है। शिक्षा ही एक ऐसा माध्यम है जिससे व्यक्ति का सर्वांगीण विकास होता है। वैदिक शिक्षा के लिए स्वीकृत महत्व को प्रोफेसर अल अल्तेकर ने इन शब्दों में कहा है, शिक्षा को प्रकाश और शक्ति का ऐसा स्रोत माना जाता है जो हमारी शारीरिक, मानसिक, भौतिक तथा आध्यात्मिक शक्तियों तथा क्षमताओं का निरंतर एवं सामंजस्यपूर्ण विकास कर हमारे स्वभाव को परिवर्तित करता है और उसे उत्कृष्ट बनाता है। कहने का तात्पर्य यह है बच्चों कि जो शिक्षा है उसी से ही हमारे मानसिक, हमारे शारीरिक और हमारा भौतिक, आध्यात्मिक शक्तियों की की वृद्धि होती है और हम बुद्धिमान बनते हैं। बच्चों, इसके आगे मैं बताऊंगी वैदिक शिक्षा का अर्थ क्या है। वैदिक शिक्षा जो हमारी है, वैदिक काल में शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया मानी गई है। वैदिक शिक्षा एक ऐसी शिक्षा है जो व्यक्ति जब से जन्म लेता है और जब तक मृत्यु होती है तब तक वो कुछ न कुछ सीखता है। तो इसीलिए उसको कहा जाता है कि ये क्रिया ऐसी है जो हमारे पूरी जीवन भर चलती है। किंतु औपचारिक शिक्षा का आशय यह होता है कि जो हम एक निरंतर एक प्रॉपर वे में करते हैं वो हमारी औपचारिक शिक्षा होती है। बच्चों, औपचारिक शिक्षा में ब्रह्मचर्य आश्रम में होने वाले शैक्षिक गतिविधियाँ, मतलब कि आपको वहीं रह करके और शिक्षा ग्रहण करनी होती थी। उस समय की जो पद्धति गुरुकुल की थी, उस, उसी उसको ग्रहण करने के लिए हमें वहीं रहना पड़ता था। इस आश्रय आश्रम काल में छात्र गुरुकुल में रहकर गुरु की सेवा करके शिक्षा प्राप्त करता था और भिक्षा मांगकर गुरु को देता था। और केवल पुस्तकी ज्ञान ही नहीं थे, न ही केवल जीवन पर्यंत साधन थे, बल्कि यह व्यक्ति के सांसारिक सुख देने वाले मोक्ष प्राप्ति तक ले जाने वाला भी साधन माना गया है। बच्चों, उस समय की जो शिक्षा थी वो बहुत ही अच्छी और व्यवस्थित शिक्षा थी जो हम गुरुकुल में ही रह के सीखते थे। इसके आगे बच्चों कल हम पढ़ेंगे।